हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूनी रशिंग और आप सभी को स्वाइब करता हूं मेरी यूट्यूब चानल क्या देखा पड़ दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले बहुती खूलशूरत और सांदार जगह जिसको देखर आपका भी तरह ब्रोमा चेत वोटे का चलिए दोस मणायल देसिल के अंदर ये जह बैरी ये चंबल अदी बहरी है जो कि अधिप और राहिस्तान लगला बॉटर उसके बीच की ये शीमा अलगम अलब इसके जो राइंपी का बॉर्टर लग जाता है और जो लेत और जहां पर हम हैं ये राहिस्तान का एरिया है तो अकरी इर और हमारे पूरी मित्रों की टोली है जो गूमने आया है हमारा मन करादा गूमने का तो हम निकल लिए और सर्दी का माहूल है पानी बहुत ठंडा है और यहां जो एरिया है यहां पर गहरा ही बहुत कम है तो यहीं हम विश्णान करेंगे कुछ दिर पाद पहले एक वर इसके देते हैं पूरा जारा आपको दिखा देते हैं उसके पाद नहीं परेस्टिन करेंगे यह देखने सामने हमाने पत्तर बढ़े है और जो आगे देख रहे है बहुत ज़रा एरिया है जो या पत्तर वगड़र यह देख रहो ना यह पानी से ही कट-कट के इनका इस जो कि देख भी आपको जुम करके बताता हूँ यह इसका मैन-पॉइंट है जो गाद है लुगाद है इस भी बहेंट बहुत करते हैं बहुत स्पीडों यह ते हमानी बहें देल आलवी है और गड़याली है देखने को मिलते हैं लेकर हमें तो अब हमन तो लोग वाग बोलती है यह देखिए किना स्पीलर पानी आ रहा है और बेंका तेज नदी से पानी आवी जाता है यह इसकी जो खासियत है इसके मस्ली बगण रहा है रही मस्ली बगणने का तारश नुटाल लगा इसके निए यह देखिए आपको इंटीले से बनेगे हैं कहीं मुचा कहीं देखिए उबडखावर जगाएगे बहुत ही खूसर जी नगारा है आप तभी मौका मेरे तो देहन जबूर आईएगा तो बहुत ही प्यारी यग है पर जो मेरे दिखा रहा हूं अपको यह पहुत ही गहरी जगह यह पर को बहुत ही गहरा शेत्री वाला जिसको तेरना आता है वह यह यहां पर ना सकता है इसके अदाबह तो उनको तहरना आता नहीं है कि हम वहीं जाएंगे जाएंगे आपको पहले दिखाएंगे और आपको इंजोई कराएंगे और यह हमारा मित्र है बहुत ही पुराना लगोटी है यार है जो आप देख रहे हैं सामने यह जो सामने सामने प्यशकों से लिए्यट किया देखिए शा करते systems a lot's a little अरे तेहराक बल्लो उर्थ बल्लरा अप आरे तयराक अब के त़गा तो दोस्तो आप चलते हैं बापस करकी और दोस्तो अमीद करता हूं आपने जोए किये होगा इस वीडियो को अगर वीडियो अच्छे लगी तो लाइक ज़रू कीजेगा और चैनल का पहली बारे पर स्प्राइब ज़रू चाहिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेर करें दोस्तों आपको जगे कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर होता है जाए इंचाहिए